bhim army प्रमुख और आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर पर देवबंद के गांधी कॉलोनी में कार में आए बदमाशों ने उनकी कार पर ताबड़तोड़ चार राउंड फायरिंग कर दी। एक गोली चंद्रशेखर के पेट को छूकर निकल गई तो वहीं वह घायल हो गए और कार के शीशे भी गोलियों के फायरिंग के कारण टूटकर बिखर गए। चंद्रशेखर को पहले देवबंद के सरकारी अस्पताल में उपचार दिलाया गया, इसके बाद उन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। बड़ी संख्या में अस्पताल में समर्थक इकट्ठा हो गए थे और हमले का कारण अभी भी ज्ञात नहीं हो सका है। साथ ही यह भी नहीं जानकारी मिल पाई है कि वह कौन से हमलावर थे जिन्होंने chandrashekhar azad के ऊपर हमला किया। आजाद के अस्पताल में मुलाकात करने के बाद सहारनपुर के एसपी अभिमन्यु मांगलिक ने कहा है कि आजाद की स्थिति स्थिर है, उन्हें अस्पताल से आज छुट्टी दे दी जाएगी। पुलिस मामले की पड़ताल में जुटी हुई है। बता दें कि बुधवार शाम चंद्रशेखर देवबंद की गांधी कॉलोनी के निवासी एक एडवोकेट अजय कुमार की माता की तेरहवीं में शामिल होने गए थे। शाम करीब साढ़े पाँच बजे वह अपनी फॉर्चूनर कार से लौट रहे थे और उनकी कार में जिला पंचायत के सदस्य कारी नौशाद के साथ ही महक सिंह सहित कई पदाधिकारी भी बैठे हुए थे। फ्लाईओवर के नीचे यूनियन तिराहे के पास उनकी गाड़ी के ऊपर बदमाशों ने चारों ओर से घेर लिया और चार राउंड फायरिंग की, जिसमें एक गोली उनके पेट के दाईं ओर से छूकर निकल गई, जिससे वह घायल हो गए। हाईवे पर फायरिंग से अफरा तफरी मच गई। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव और रालोद सुप्रीमो जयंत चौधरी ने ट्वीट कर हमले की निंदा की है। बता दें कि पुलिस को अभी तक इस जांच में कोई बहुत अहम सुराग नहीं मिले हैं, लेकिन चंद्रशेखर पर हमला करने वाले दो लोग इस पूरे मामले में शामिल थे, जबकि तीसरा व्यक्ति कार चला रहा था। हम बदमाशों की कार का नंबर हरियाणा का था और भीम आर्मी के पूर्व मंडल अध्यक्ष दीपक बौद्ध के मुताबिक स्टेट हाईवे पर जानकारी करने पर प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया है कि कार में सवार दो लोगों ने चंद्रशेखर पर फायरिंग की, जबकि एक व्यक्ति कार चला रहा था। आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष पर हमला करने वाले बदमाशों की कार पकड़े जाने की चर्चा देर रात हो रही थी और फिलहाल कार को पुलिस के गिरफ्त में कर लिया गया है। वहीं सूत्रों के मुताबिक पुलिस ने आरोपियों को भी पकड़ लिया है, हालांकि इस पर अभी तक कोई खुलासा नहीं हुआ है। वहीं अधिकारी कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। एसएसपी डॉक्टर विपिन ताड़ा का कहना है कि जल्द ही वारदात का खुलासा होगा और इसके बारे में जानकारियां दी जाएंगी। फिलहाल अभी पुलिस इस मामले की जांच कर रही है और कुछ भी कहने से बच रही है। देश और दुनिया की तमाम खबरों के साथ ही इस खबर की भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।